तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक्सक्रीटरी सिस्टम से जुड़े हुए एमसीक्यू सॉल्व करेंगे जो कि Previous 10 ईयर में TGT PGT एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है किडनी ट्यूब्यूल्स ओरिजिनेट फ्रॉम, यानी कि वृक्क नलिकाओं की उत्पत्ति होती है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है एक्टोडर्म, दूसरा है मेसोडर्म, तीसरा है इंडोडर्म और चौथा है नन ऑफ द एबव, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी इंडोडर्म्स, यानी कि वृक्क नलिकाओं की उत्पत्ति इंडोडर्म से हुई है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है excretory product of spider is, यानी कि मकड़ी का उत्सर्जी पदार्थ है। तो आपके ऑप्शन है, पहला है अमोनिया, दूसरा है यूरिक एसिड, तीसरा है यूरिया और चौथा है ग्वानिन। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है ग्वानिन, मकड़ी का उत्सर्जी पदार्थ है ग्वानिन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है the percentage of glucose present in normal urine is, यानी कि सामान्य मूत्र में ग्लूकोज का प्रतिशत होता है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है 0.1%, दूसरा ऑप्शन है 2%, तीसरा है 95% और चौथा है 0%। तो नॉर्मल यूरिन में ग्लूकोज का परसेंटेज होता है 0.1%। आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है urea formation take place in which organ of body, यानी कि शरीर में यूरिया किस अंग के द्वारा बनती है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है किडनी, दूसरा है लीवर, तीसरा है लंग और चौथा है लार्ज इंटेस्टाइन। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है लीवर। तो सिंपल क्वेश्चन है, ये आपको पता ही होगा। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है excretory system in phylum Arthropoda is, यानी कि संघ आर्थ्रोपोडा में उत्सर्जन होता है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में TGT PGT में पूछा हुआ है। आपके ऑप्शन है, पहला है नेफ्रेडिया, दूसरा है ग्रीन ग्लैंड्स, तीसरा है किडनी और चौथा है नन ऑफ दीज। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है बाई ग्रीन ग्लैंड्स। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which of the following organs of vertebrates contain mesoglial cell, यानी कि कशेरुकियों के निम्न में से किस अंग में मेसोग्लियल कोशिकाएं पाई जाती हैं। तो यहाँ पर हमें सिंपली पता ही होगा कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी किडनी, यानी कि वृक्क में। चूँकि हम इस टॉपिक से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ रहे हैं तो ये दिमाग में होगा ही, लेकिन आप इस क्वेश्चन को याद रखिएगा क्योंकि जब आपको ढेर सारे क्वेश्चन में अगर ये क्वेश्चन आता है तब वहाँ पर आप कंफ्यूज हो सकते हैं। ठीक है, आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है how much urea is excreted by a healthy person per day, यानी कि एक स्वस्थ मनुष्य प्रतिदिन कितने यूरिया का उत्सर्जन करता है। तो मैं आपको बता दूं कि एक स्वस्थ मनुष्य प्रतिदिन लगभग 25 से 30 ग्राम यूरिया उत्सर्जित करता है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में कहीं 25 से 30 नहीं है, तो यहाँ पर हम सबसे मिनिमम लेके चलेंगे 40 ग्राम का। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है, uric acid is chief nitrogenous waste in, यानी कि यूरिक अम्ल एक मुख्य नाइट्रोजनक अपशिष्ट होता है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि इनमें से किसमें यूरिक अम्ल नाइट्रोजनस अपशिष्ट के रूप में निकलता है। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है, बोथ इंसेक्ट एंड बर्ड्स, यानी कि कीटों एवं पक्षियों दोनों में यूरिक अम्ल मुख्य नाइट्रोजनस अपशिष्ट के रूप में उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन है, ब्रुस बॉर्डर ऑकर इन, यानी कि ब्रुस किनारा स्थित होता है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है बोमेन संपुट, दूसरा है समीपस्थ कुंडलित नलिका में, तीसरा है दूरस्थ कुंडलित नलिका में और चौथा है हेनले लूप में। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है समीपस्थ कुंडलित नलिका, यानी कि प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। याद रखिएगा कि प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में ब्रुस बॉर्डर पाया जाता है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये ब्रुस बॉर्डर इसलिए पाया जाता है क्योंकि ये प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल की जो सरफेस एरिया इसको बढ़ा देता है, जिसके कारण जो एब्जॉर्प्शन है वो बढ़ जाता है। और कभी-कभी ऑप्शन में प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल न लिखकर पीसीटी देता है, तो आप इसे भी याद रखिएगा। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है osmotic pressure of blood in mainly due to, यानी कि रुधिर का परासरणी दाब मुख्यतः होता है। तो फोर ऑप्शन दे रखे हैं। पहला ऑप्शन है ऑक्सीजन के कारण, दूसरा है कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, तीसरा है यूरिया के कारण और चौथा है विविध प्रोटीन्स के कारण। तो आपको बता दें कि जो रुधिर का परासरणी दाब होता है वह मुख्यतः होता है यूरिया के कारण, यानी कि आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन ऑकर इन, यानी कि परानिस्पंदन होता है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है रुधिर कोशिकाओं में, दूसरा है बोमेन संपुट में, तीसरा है ऊतक द्रव में और चौथा है हेनले के लूप में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है बोमेन्स कैप्सूल, यानी कि बोमेन संपुट में। अगला क्वेश्चन है kidney are vital organs of body because they help in, यानी कि वृक्क एक जैव प्रमुख अंग है क्योंकि वह सहायक है। तो वृक्क कैसे प्रमुख अंग है, इसके लिए आपके लिए चार ऑप्शन है। पहला है शरीर में द्रव के नियमन में, दूसरा है अम्ल क्षार संतुलन के नियमन में, तीसरा है उपापचयी अपशिष्टों के निष्कासन में और चौथा है इनमें से सभी कार्यों में। तो चारों ऑप्शन में तीनों ऑप्शन जो है वो सही है, तो इसलिए आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है ऑल ऑफ these function, यानी कि इनमें से सभी कार्यों में। अगला क्वेश्चन है the reabsorption of sodium ion and water together occur in, यानी कि जल तथा सोडियम आयन का पुनर्अवशोषण एक साथ होता है। तो जल और सोडियम आयन का पुनर्अवशोषण एक साथ कहाँ पर होता है? आपके ऑप्शन है, पहला है बोमेन संपुट में, दूसरा है पीसीटी यानी कि प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, सी है डीसीटी और डी है ascending limb of Henle loop. तो आपका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी पीसीटी यानी कि प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल।
आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है glomerular filtrate will not contain normally, यानी कि ग्लोमेरुलर निस्पंद में सामान्यतः नहीं होता। तो ग्लोमेरुलर निस्पंद में सामान्यतः क्या नहीं होता? आपके चार ऑप्शन है। पहला है ग्लूकोज, दूसरा है सोडियम क्लोराइड, तीसरा है क्रिएटिनिन और चौथा है एल्ब्यूमिन। तो हमारा राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी एल्ब्यूमिन। तो एल्ब्यूमिन ग्लोमेरुलर निस्पंद में नहीं पाया जाता। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है a person who has ingested a large amount of meat will excrete on his urine a greater amount of. तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एक पर्सन है जो कि अपने भोजन में अत्यधिक मात्रा में मांस लेता है, तो मांस लेने की वजह से उसके यूरिन में सबसे अधिक कौन सा प्रोडक्ट पाया जाएगा? आपके ऑप्शन है पहला क्रिएटिनिन, दूसरा है यूरिया, तीसरा है सोडियम आयन और चौथा है क्लोराइड आयन। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है यूरिया। चलते हैं आज के वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की ओर और, लास्ट क्वेश्चन है podocyte cell are found in, यानी कि पोडोसाइट कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार TGT PGT एग्जाम में पूछा गया है। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है, पहला है किडनी, दूसरा है लीवर, तीसरा है टेस्टिस और चौथा है ओवरी। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए किडनी। तो किडनी में पोडोसाइट सेल पाई जाती है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो कि आधारित था excretory सिस्टम यानी कि उत्सर्जन तंत्र पे। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।